नमस्कार तला, स्वाग अच्छ, कॉंब्यूटर आर्गिटेक्चर को नया लेक्चर वीडियो माँ आज आमी आमरो बेसिक कॉंब्यूटर मोडर ले सपोर्ट गरने डिफ्रेंट टाइप्स अफ इंस्ट्रोक्षन्स अरुकु बारे माँ स्टोडी गरने सौं लेक्चर वीडियो स्टार्ट गरनु अगाड़ी यदि यो चैनल ला तप वहले सब्सक्राइब गरनु बाको शाइना वनी प्लीज मला सपोर्ट गरनुको लागी यो चैनल सब्सक्राइब गर दीनौला प्रलागो आजको टॉपिक तरफ़ा अमगो बेसिक कम्पुटर मोडल जुन सा अमले पडि राहागो मोडल तेशले सपोर्ट गरने इंस्ट्रक्शन अलेगो 16 बित को होंसा जा स्लाइब इफ्रेंट पाट्स अरुमा दिवाट गरेगो होंसा जीरो देही 11 सम्मको 12 बित सा अरुगो योटा पाट तेश्ते ही 12 देही 14 तीन बित सा अरुगो योटा पाट जल्ला आमी अपकोड बान्सों तेश्ते ही 15 नम्मर को अरुगो पाट जसले जेनरली आईले जाए दिनोट करींसा यो इंस्ट्रक्शन मा 12 देही 14 सम्मको जुन तीन उटा बित सा तेव वने को अपकोड पाट हो जसले जेनरली अपरेशन सारुगो डिफाइन गरी राहे गोंसा तेश्ते ही 0 देही 11 को 12 बित्स तेश्ते ही यो लास्ट को 15 नम्मर बित्स सब्बाइ लगाया रहे जुन 13 बित्स होंसा तेले की काम गरसा बनेरा की मा डिपेंड गरसा बनेरी यो अपकोड मा अब यहरों हमरो बेसिक कम्पूटर मोडर ले सपोर्ट गरनी डिफरेंट टापस अफ इंस्ट्रक्शन फस्ट इंस्ट्रक्शन जा अब यह मेमोरी रिफरेंच इंस्ट्रक्शन मा जोन अपकोड को वैल्यू उन्च तेव कती उन्च वन्च वन्ना हैरी 000-110 सम्मग यह दि 000 आको संब हनी अपकोड को वैल्यू त्यो कास तो टाप को इंस्ट्रक्शन होनेबाद Memory Reference Instruction, तेस्ते 001 आको छाओ वानी, त्योपनी की वनिबर, Memory Reference Instruction, तेस्ते 010 आको छाओ वानी, यूपनी Memory Reference Instruction, तेस्ते 011 आको छाओ वानी, यूपनी Memory Reference Instruction, तेस्ते अपकोड को वैल्यू, 100 छाओ वानी, यूपनी Memory Reference Instruction, तेस्ते अपकोड को वैल्यू, 100 छाओ वानी, य 1 1 0 छा वाने यो पनी के उन्छा Memory Reference Instruction उन्छा रक्कुना इंस्ट्रक्षन Memory Reference Instruction वो वाने तेसको 0 देखी 11 नम्मर को सम्मको 12 bits जुन छा 2 bits ले address specify गर्षा जुन यो instruction execute उनको लागी चाहिने data find out गरनेको लागी useful उन्छा तेस्ते Memory Reference Instruction ले data types को addressing mode support गर्षा तेस्ते बनेको direct addressing mode तेस्ते indirect addressing mode अब तेस्ते चुट्ट्यों को लागी further यो 15 नम्मर को bit i अबने गरिंछा जुन एती बेला addressing mode bit बने रचिरिंछा येदी इसको value 0 छा बने यो Memory Reference Instruction बनेको कस्तो टाइप को उन्छा दा direct addressing mode तेस्ते यो आईको value 1 अबने तेती बेला यो Memory Reference Instruction बनेको indirect addressing type को हुने गर्षा तेस्ते नेक्स्ट और को टाइप को instruction अब यो Register Reference Instruction अब यो Register Reference Instruction मा अब कोड जुन 3 bit अबनेको तेसको value 1,1,1 उन्छा फर्दरमोर जुन आईत bit अ 15 नम्मर bit तेसको value की उन्छा 0 उन्छा Register Reference Instruction अरूले उन्हेपनी Operation गर्दा खेरी accumulator मा बायको data content मा गर्नी हुदा तो instruction को 0 देखी 11 नम्मर को 12 bits अरूज उन्छा एती बेला Register Operations Define गर्नुको लागी यो जुन्छा बनेको यो Register Reference Instruction ले कस्तो टाइप को Operation गर्नु पर्नी हुँँँँगो त्योकुरा कसली डिफाइन गर्छा 0 देखी 11 नम्मर को 12 bits अरूले डिफाइन गर्छा तेस्ते अरूको इंस्ट्रक्शन चा Input-Output इंस्ट्रक्शन अरूको अपकोड बानेको 111 उन्छ 3-bit को value 111 उने बाय तेस्ते जुन 15th नम्मर bit अ यो bit तेसको value कती हुँँँँँँश 1 यो Input-Output इंस्ट्रक्शन मा पनी 0 देखी 11th नम्मर को 12 bits जुन उन्छ 3 यो का लागी यो जुन शा बन्दा हैरी ते इंस्ट्रक्शन ले कस्तो टाइप को operations गरनू परनी हो ते डिफाइन गरनी काम गर्श अब इंस्ट्राम ले समरी मा बन्दू परदा कुने पनी basic computer model ले कस्तो टाइप को इंस्ट्रक्शन ओ बनार चिन्न का लागी फर्स्ट अफ अल की एरशा था अपकोड को वैल्यू जरू एरशा तेसमा पनी अपकोड को 3-bit 1,1,1,6 की चैना बनार एरशा यदि 6 बने S ले हो, Y ले हो ते यो कस्तो टाइप को इंस्ट्रक्शन ओना सक्सा था रजिस्टर रिफरेंस इंस्ट्रक्शन और इन्पूट आउट्पूट इंस्ट्रक्शन अब यो रजिस्टर रिफरेंस इंस्ट्रक्शन ओ की फर्दर इन्पूट आउट्पूट इंस्ट्रक्शन ओ वानार फर्दर छुट्ट्य उन्हों को लागी यो 15th number bit यू जुन शुन शुन अब यू 15th number bit जुन आमले i वाने रहा दिनोड़ गारहा सुम i को value चेक गरने बायो i को value यदी 0 सा बाने के बायो register reference instruction बायो तेस्ते i को value यदी 1 सा बाने input output instruction उने बायो अब तेस्ते i ू अपकोड जुन शुन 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 वान शुन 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 वाने 9 लेखुं आन ते थी बेला कुन इंस्ट्रक्शन उने बायो memory reference instruction फर्दर अब यू memory reference instruction ले support गरने addressing mode भाने को दीटास यह उता direct र इंडिरेक्ट अब त्यू छुट्ट्याओन को लागी फर्दर की चेक गरनू पर निवायो यह i1 नी bit चेक गरनू पर यह 15th नम्मर bit अब यदी तेस्को value 0 सा भाने direct addressing mode भायो यदी यदी यशको value 1 सा भाने indirect addressing mode अब यहरो memory reference instruction तेस्ते register reference instruction तेस्ते input output instruction भित्रा परने key instructions अरको example अरू सुरुमा यहरो end instruction इच instruction लाई 4 digit को hex code ले represent गर एकोछा यवटा hex digit लाई represent गरना कथी bit यूज हूँछा 4 bit जूँछा 0, X, X, X यूँछा यूँछा यो 0 रहा कथी bit ले represent रहा 0, 0, 0, 0 4 bits अब यूँछा अब यो 14 bits, 14 bits 12 bits 12 bits यूँछा 3 bits अब यूँछा जुन 15th नम्मर को बीट सा यो चाहें कियो आईले चाहें आमने दिनोड दारेगो सो यहां चाहें अपकोड 000 बाव को नाले हामी की बनना सक्सम बनना हैरी यो कस्तो टाइप को इंस्ट्रक्शन हो दा Memory Reference Instruction Furthermore, आई को वैल्यू 0 बाव को नाले कस्तो टाइप को Addressing Mode हो, Direct Addressing Mode रते थी बेला यो अपकोड ले Operation Define गर सो यो इंस्ट्रक्शन ले गर ने Operation बनने को की होता A, N, T, AND So, अपकोड 00 ले की रिप्रेजेंट गर यो, AND operation अब तेस थे, 1, X, X, X जुन सो अब, अचलाए Convert गर दाहरी 1 को 4-bit मा रिप्रेजेंट गर दाहरी 0, 0, 0, 1 तेस थे, यो X, X, X जुनेगो ते थे, बेला 12-bits जुन जा तेलाए रिप्रेजेंट गरेगो अब यह आए रो, यो अपकोड ओ यो अपकोड 001 बावा खोले यो कस्तो टाइप को instruction हो दा Memory Reference instruction तेस थे, आएको वैल्यू काथी छा 0 सो, Direct Addressing Mode तेस थे, यो अपकोड जुन पाडशा यो अपकोड जुन पाडशा लास्ट को जुन 12-bit सुन तेलाए चाहें के स्पेसिफाइगर सा Address, Memory Address स्पेसिफाइगर सा तेस थे, यो अपकोड जुन पाडशा 001 को यल्ले चाहें, कुन Operation Define गवर गवरेको सा Add Operation तेस थे, औरू combinations औरू instruction औरू को लागी पेन रहेको सा 2xx अब यहां 2 1 ने को इसको binary मा 4-bit मा रिप्रेजेंट गवर दाखेरी काती हुँँँँँँँँँँँँँँँँँट 0010 तेस पची, x, x, x आउँँँँँँट अब यह पनी किवाँद यह आपकोड, 010 बाकों आले Memory, Reference, Instruction अब तेस्ते यह 0 अचा तेस्ते यह 0 अचा अब यो कसरी चिन्नी वान्दा है यहां 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 आको छाएना अब एस लाए तपा यह अरले binary में convert गरनू बायो वाने यह अरू कसरी को value पनी 0, 1, 1, 1 चाहें आओ देना तेस्ते 1, 1, 1, 1 पनी आओ देना किनो अब टाहरे यह अब कोड यह 121 आओ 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 अने यह किये इंस्ट्रॉक्षन उन्जाथ सिधे रजिस्टर रिफ्रेंच और इन्पू आओपूट इंस्ट्रॉक्षन उन्जा ते बार इन यार्गो तेमा अत्वा यार्ले binary मा convert गरनू बावय वने चे यो value आउने ही साग बाएन। ते बार इन सब्पए को कस्तो टाइप को इंस्ट्रक्शन होदा Memory Reference Instruction हो Furthermore, Memory Reference Instruction दो इता टाइप्स को सा आमला थाज योटा Direct र इंडारेक्ट अब डाइरेक्ट मुदा हैरी हमले i equals to की उनू परशा यो i th bit की उनू परशा 0 तेस ताइ indirect को case मा i equals to 1 उनू परशा अब जस्तो इंस्ट्रक्शन होदा होँ अब इंस्ट्रक्शन मा 8XXX लेहेगोशा अब यो 8 लाए 4 bit मा रिप्रेजेंट गार दा हरी की होँँँजा 1 0 0 0 अनि यो अनेको remaining 12 bits अब यहां चाय अपकोड है रहोँदा 0 0 0 च तो यो की होँदा Memory Reference Instruction फ़र्दर यहां आईको वैल्यवान बाखो नाले Indirect Addressing Mode यो अपकोड 0 0 0 ले कुन अपरेशन डिफाइन करसा A and D and तेस्ते अरू यो इंस्ट्रक्शन अरू को लागे पनी हो अब यहां आईरू Memory Reference Instruction अरू कती ओटा छाता वन्दा हरी यह 7 ओटा इंस्ट्रक्शन अरूसा कीन अता वन्दा हरी जुन अपकोड को तीन ओटा बिट्स अरू उन्दा हरू उन्दा है यह को टोटल कम्बिनेशन को ती ओटा बन्दा आठ ओटा जस्मा यह ओडा कम्बिनेशन जुन्दा 1 1 1 त्यो और कई टाइप को 2 ओटा इंस्ट्रक्शन त्यो वानेको यह ओडा रजिस्टर रिफरेंस इंस्ट्रक्शन और को इन्पूट आउट्पूट इंस्ट्रक्शन ला रिप्रेजेंट गरनुको ला यह उन्दा जो बाखी जुन साथ ओडा कम्बिनेशन छन तेसले जाए डिफरेंट अपरेशन अफ डिफाइन गर्शा तेसले अब यू बाक्स मा बाखका इंस्ट्रक्शन अरुएरूं अब यू बाक्स मा बाखका प्राईज सब इंस्ट्रक्शन अरुगो अग आड़ी चैंकेशा 7777 अब यू कुने यहोडा इंस्ट्रक्शन लेहूं 7800 अब यह स्लाइज 16 बिट मा रिप्रेजेंट गरदा है यह 7 बानेगो 0 1 1 1 तेस्ते 8 बानेगो 1 0 0 0 अब यू 0 रह 0 अब यू 0 अब यू 0 अब यू 0 लेखनू परने बायो अब यहां है रहूं जुन एत्ति पार्ट जुन यू कियो अपकोड रहू अब कोड को वैल्यू केच 1 1 1 अब यू की टाइप को इंस्ट्रक्शन उन्ना सक्षा रोजिस्टर रिफ्रेंस इंस्ट्रक्शन उन्ना सक्षा और इन्पूद आपूद इंस्ट्रक्शन उन्ना सक्षा अब तेले लाए फर्दर छुट्टे उन्होंको लागी यो आई बनने बिट जुँँँछ, इसको वैल्यू के ज़ा 0. ते बारे यो कस्तो टाइप को इंस्ट्रक्शन होदा, रजिस्टर रिफ्रेंस इंस्ट्रक्शन. रजिस्टर रिफ्रेंस इंस्ट्रक्शन मा यो बाकी रखे का 12 बिट रुट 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 रु गरिएको सा, clear? अब यह सब्पे इंस्ट्रक्शन मा एरों था 7, 7, 7 बाको ओनाले, अब यह 7 लाए, कनबड गर दाखेरी, सुरुमा आओने बिट्स पनेगो जाएले पनी की होंचा, 0, 1, 1, 1 होंचा, बाने पाजी, सब्पे इंस्ट्रक्शन की होता, रोजिस्टर रिफ्रेंस इंस्ट्रक्शन, चुन कती होता सा, 2L होता, तिस्थे, नेक्स्ट यह इंस्ट्रक्शन ला एरों, अब यह इंस्ट्रक्शन को यह वड़ा एक्जाम्पल लिएं, F800, अब ए F800 लाए, कनबड गर दाएरों, F लाए कनबड गर दाहेरी, 11114 bit मा, तिस्थे, 800 लाए कनबड गर गरें, 1 अनी, 000, तिस्थे, अब 0000, 0000, 0000, अब यह एरों, जो नियो अपकोड गो यह 3 bit सा, केसा, 111, सो की उनी बायो, रोजिस्टर रिफरेंस इंस्ट्शन पनी उना सक्षा, इंप। आपूट पनी इंस्ट्शन पनी उना सक्षा, फृदर, I equals to 1 बाको नाली, यह की इंस्ट्शन अधा, इंपूट आपूट इंस्ट्शन, रो तिती बेला, यह जुन 12 bit सा, रो सा जुन, यह output, operations define, आरथो, 800 की नाप रोट इंस्ट्शन, रोटौ ऑनी इंस्ट्शन, इंस्ट्शन, रो, सब्गे, इंस्ट्शन राρη बार्य, की alo, हो, Input, Output, Instruction. This is the next topic, Instruction Set Completeness. अब कुने पनी instruction set, complete छोकी छाइना बना रचिनना का लागी, यदि कुने टाक्स वा बना functions, computer लिए perform गरना सक्षा, means त्यो computable हो बने थासा आमिलाई, रच त्यो instruction set मा त्यो त्यो टाक्स वा functions परफॉर्म गरने, necessary instructions हरू सह बने त्यो set complete भायो, जासलाई आमी complete instruction set बना सक्षाँ, otherwise त्यो instruction set incomplete बना सक्षाँ, so उने पनी instruction set complete बना को लागी, त्यो मा different types को instruction अरू बना सक्षाँ, जासलाई, functional instruction बना सक्षाँ, जासलाई, orthomatic, logic and shift operations अरू perform गरना सक्षाँ, त्यो टाक्सफर गरना को लागी, चाहिनी different instructions अरू बना सक्षाँ, त्यो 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 different conditions अरू यहरिर, program को flow control गरनी instructions अरू उने पर सहे, त्यो त्यो CTRL instruction बनारीँ, सहे different types of input output instruction उने पर सह, अब इस्टे इस्टे नए लेक्ट्ट्र वीडियो जर्व एने कल आगी, पीज यूज चैनल लाई सुस्क्राइब गर्ना नो बिट्षेन ओला, धन्य बाद